नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ प्राची और आपका स्वागत है आज के एक नए हेल्थ सेगमेंट में। आज हम एक और नए टॉपिक पे बात करेंगे। आज हम the power of sleep, सुखद रात की आरामदायक नींद के लिए कुछ स्ट्रैटेजीज। नींद हमारे शरीर और मन के लिए आवश्यक होती है, लेकिन मॉडर्न लाइफस्टाइल में इसे नज़रअंदाज करना सामान्य हो गया है। सुस्त और अस्थिर नींद न सिर्फ हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती है, बल्कि हमारे दैनिक जीवन शैली पर अपनी असर डालती है। अधिकतर लोगों को ठीक से सोने की समस्या से जूझना पड़ता है, जिससे उन्हें उनके कामों और सामाजिक जीवन में परेशानी होती है। समय की तेज़ी और रोजगार की भागदौड़ वाले आधुनिक जीवन में एक आरामदायक रात की नींद बहुत महत्वपूर्ण है। खुद को एक स्वस्थ और सकारात्मक जीवन शैली में बनाए रखने के लिए हमें अपनी बॉडी और माइंड को प्रतिदिन काफ़ी आराम देने की आवश्यकता होती है। नींद मनुष्य के स्वास्थ्य और पर्सनल प्रोग्रेस के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो आइए हम इस सेगमेंट पर थोड़े न्यूमेरिकल और साइंटिफिक एविडेंस के साथ जानकारी प्रदान करेंगे। पहला, नींद की महत्वता। नींद स्वस्थ जीवन के लिए आवश्यक है क्योंकि इससे हमारे फिजिकल, मेंटल और इमोशनल हेल्थ को सुधारा जा सकता है। अगर हम नियमित रूप से सात से नौ घंटे की नींद पूरा करते हैं तो हमारे शरीर के लिए ये आवश्यक प्रक्रिया होती है जिसमें बॉडी और माइंड की रिबर्थ होती है। ये हमें फिजिकली स्ट्रांग बनाता है, विभिन्न बीमारियों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है और दिमाग की क्षमता बढ़ाता है। इसलिए एक अच्छी नींद को अनदेखा न करें, बल्कि इसे स्वस्थ जीवन के लिए अपना दैनिक जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा मानें। दूसरा, नींद के लिए एक रूटीन बनाएं। नींद की गुणवत्ता पर बहुत सारे कारक प्रभाव डालते हैं और एक नियमित नींद के लिए एक नियमित रूटीन बनाना बहुत महत्वपूर्ण है। स्वच्छता और समय पर बिस्तर पर सोने के अलावा एक नियमित रूटीन में योग, ध्यान या मेडिटेशन जैसे शांति प्रदान करने वाले कार्य शामिल करना भी शामिल हो सकता है। इससे आपके माइंड को विश्राम मिलता है और आप धीरे-धीरे रात को सोने के लिए तैयार हो जाते हैं। तीसरा, आपके आहार का प्रभाव। आपके आहार का भी नींद पर असर होता है। अधिक कॉफ़ी या चाय के सेवन से रात को नींद न आना एक सामान्य समस्या है। कॉफ़ी और चाय में कैफीन और अन्य स्टिमुलेंट्स होते हैं जो हमें अलर्ट करते हैं और रात को नींद आने में रुकावट पैदा करती है। इसके बजाय कामिंग टीज जैसे गर्म पानी से बनी चाय, गर्म दूध या जायफल वाले दूध का सेवन करें जो नींद को लाने में मदद कर सकते हैं। इसके अलावा तली हुई, तले हुए और मसालेदार खाद्य पदार्थों का सेवन कम करना भी फायदेमंद साबित हो सकता है। चौथा, योग और व्यायाम का महत्व। नींद की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए योग और व्यायाम भी मददगार हो सकते हैं। योग और व्यायाम शरीर के स्ट्रेस को कम करते हैं, ब्लड फ्लो को बेहतर बनाते हैं और ब्रेन को शांति प्रदान करते हैं। रोजाना योग अभ्यास या फिर कुछ सैकड़ों स्टेप्स चलना नींद की गुणवत्ता को सुनिश्चित करने में मदद कर सकते हैं।
पांचवा, ब्रेन एक्टिविटी से दूर रहें। अधिक इंटरनेट, टीवी या मोबाइल फ़ोन के उपयोग से रात को नींद न आना भी आम समस्या है। इन डिवाइसेस से निश्चिंत करें कि आप रात को सोने से कम समय तक इन्हें उपयोग करते हैं ताकि आपका ब्रेन शांत हो सके। सोने से पहले आप धीरे-धीरे आपके इंटरनेट डिवाइसेस का उपयोग बंद करें और इसके बजाय एक शांतिपूर्ण पीसफुल एक्टिविटी जैसे कि बुक पढ़ना, संगीत सुनना या ध्यान करना चुनें, जो आपके आसपास की दुनिया से दूर ले जाएगी। छठा, यदि नींद नहीं आती है तो कुछ टेक्निक्स प्रयोग करें। कई लोगों को नींद नहीं आती है या उन्हें रात को बार-बार उठना पड़ता है। इस समस्या का सामना करने के लिए कुछ टेक्निक्स है जिन्हें आप अपना सकते हैं। सुबह उठते हुए समय और फिजिकल एक्टिविटीज़ को समय पर काम में लाने से आपकी नींद की गुणवत्ता में सुधार हो सकता है। यदि ये उपाय भी सही नहीं होते हैं तो एक मेडिकल प्रोफेशनल से ज़रूर संपर्क कर लें ताकि वे आपकी समस्या का सही समाधान प्रदान कर सके। नींद आपके स्वास्थ्य और पर्सनल प्रोग्रेस के लिए एक महत्वपूर्ण अंश है। एक आरामदायक रात की नींद प्राप्त करने के लिए नियमित रूटीन बनाएं, योग और व्यायाम का समर्थन करें, समय पर बिस्तर पर जाएं और इंटरनेट डिवाइसेस का उपयोग कम करें। यदि नींद नहीं आती है तो विभिन्न टेक्निक्स का समर्थन लें और मेडिकल प्रोफेशनल से संपर्क करें यदि आवश्यक हो। एक आरामदायक रात की नींद आपको एक स्वस्थ और सकारात्मक जीवन शैली की दिशा में आगे बढ़ने में मदद करेगी। अंत में, नींद समस्याएं अनदेखी नहीं छोड़ी जानी चाहिए और उन्हें गंभीरता से लिया जाना चाहिए। यदि कोई नींद समस्या बनी हुई है तो मेडिकल प्रोफेशनल से संपर्क करना सुनिश्चित करेगा कि आपको सही दिशा में मार्गदर्शन मिलता है। ऐसे ही कुछ आसान हेल्थ टिप्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें।